बिहार के दरभंगा से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहां कुशेश्वर स्थान स्थित कमला नदी पर बना लोहे का पुल अचानक दो हिस्सों में टूट गया। पुल गिरने की घटना उस वक्त हुई जब बालू लदा एक ट्रक पुल से गुजर रहा था। पुल इतनी कमजोर थी कि ट्रक का वजन नहीं सह सकी। पुल के दो हिस्सों में टूटने के बाद ट्रक नदी में जा गिरा। इस घटना से अफरा तफरी मच गई है। हालांकि इस दौरान जानमाल का कोई नुकसान नहीं हुआ है। ट्रक का ड्राइवर और खलासी दोनों सुरक्षित है। पुल के टूटने की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई और देखते ही देखते लोगों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी। सूचना मिलने के बाद अधिकारी और पदाधिकारी भी मौके पर पहुंचे, जिसके बाद मामले की जांच शुरू की गई। पुल के टूट जाने से आवागमन भी पूरी तरह से ठप हो गया है। बता दें कि यह पुल न सिर्फ चार जिलों को जोड़ता है, बल्कि करीब दस पंचायतों को जोड़ने वाला यही इकलौता रास्ता था। इस घटना को लेकर लोगों में खासा आक्रोश देखने को मिल रहा है। ग्रामीण ठेकेदार पर कार्रवाई किए जाने की मांग कर रही है। लोग पुराने लोहे पुल की मरम्मत कराने और नए पुल के निर्माण की मांग कर रही है। बताया जा रहा है कि जो लोहे का पुल गिरा है वो काफी पुराना था। इसके समांतर एक नया पुल बनाया गया था, साथ ही इस लोहे के पुल का भी मरम्मत किया जाना था। सीएम नीतीश ने 2021 में नए पुल का शिलान्यास किया था, लेकिन न तो पुल का निर्माण किया गया और न ही लोहे के पुराने पुल की मरम्मत कराई गई। नतीजा ये हुआ कि बालू लदे ट्रक का भार पुल नहीं सह पाया। पुल अचानक भरभराकर नदी में गिर गया और दो हिस्सों में टूट गया। पुल के बीच में लटका पुल नदी में जा गिरा।